हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे कि आईबीएस जो परेशानी है, जो लोगों को इरिटेबल BOWEL SYNDROME का जो प्रॉब्लम है, यानी कि लोगों को लगातार कभी लूज मोशन हो जाना, कभी कब्ज़ हो जाना, वेट नहीं बढ़ता है लोगों का, काफ़ी बेटर फील नहीं करते, एपेटाइट भी नॉर्मल नहीं रहता, जीआई मोटिलिटी भी नॉर्मल नहीं रहती है, कभी बहुत ज़्यादा दस्त हो जाते हैं तो कभी कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, कभी भूख बहुत अच्छी लगती है, कभी भूख लगती ही नहीं है, कभी बहुत अच्छा फील करते हैं, कभी बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आ जाती है, कभी मूड बहुत ज़्यादा ऑफ हो जाता है, कभी नींद आती है, कभी नींद नहीं आती है। कई बार देखा जाता है बीपी बहुत लो हो जाता है, कई बार देखते हैं कि हम पल्स रेट बहुत बढ़ जाता है और एक फियर, एक डर लगातार बना रहता है। तो ये सब आईबीएस में ही होता है। और आईबीएस जो एक बीमारी है वो एक दिमागी है, दिमागी मसला भी है शारीरिक मसले के साथ साथ। ये आपकी सोच, ये आपका फियर, ये आप जो इन्फॉर्मेशन ओवरलोड ओवरडोज करते हैं, प्लस जो एक सोमेटाइजेशन है, यानी कि आपने एक चीज़ के पीछे अपने ब्रेन को फिक्स कर दिया है और आप रिपीटेडली उसके साथ लगे रहते हैं। तो आज हम ये बात करेंगे कि जो आईबीएस है, क्योंकि आईबीएस के जो पेशेंट हैं उनको कुछ खुद से भी कुछ चीज़ों को ट्रीट करना होगा, कुछ घरेलू उपाय भी करने होंगे अपनी प्रॉब्लम्स के, और अपने को खुद भी एक मैसेजिंग करनी होगी कि ये कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है। ये सोसाइटी में बहुत सारे लोगों का बाउल रेगुलेट करने का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा अलग होता है और इसको मैनेज किया जा सकता है और इसको खुद भी मैनेज किया जा सकता है। आप हर हफ्ते या रोज़ इन प्रॉब्लम्स के लिए डॉक्टर को रीच नहीं कर सकते क्योंकि आपकी लाइफ में there are some other important part also, बहुत ज़रूरी और दूसरे भी काम हैं, क्योंकि ये बाउल का जो है आपका हैबिट ये ऐसा ही रहने वाला है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ बदलाव होगा नहीं। बट यस, कुछ चीज़ों को यदि आप याद रखें, कुछ चीज़ों को यदि आप मैनेज करें तो आप इसको खुद मैनेज कर सकते हैं और आप इन सब परेशानी को कॉम्प्लिकेटेड होने से बचा सकते हैं। तो सिम्टम्स में तो नॉर्मल से सिम्टम्स यही हैं कि आपको कई बार लूज मोशन हो जाता है, कई बार कॉन्स्टिपेशन होता है, भूख नहीं लगती, वेट नहीं गेन होता, और कई बार पेट में दर्द होता है, कई बार पेट फूल जाता है और लगातार ये समस्या बनी रहती है और एक डर, बहम, डिप्रेशन की कंडीशंस, एक स्टेट आपके साथ जुड़ा रहता है। सबसे पहले अब आते हैं कि अब इसको हम घरेलू लेवल पे, अपने लेवल पे कैसे मैनेज कर सकते हैं। सबसे पहला पार्ट है जो आपको ठीक करना है कि फूड, आपको कौन सा फूड नहीं लेना है। बहुत सारे लोगों को देखा गया है कि मटन, चिकन, अल्कोहल, स्मोकिंग, तम्बाकू चाबने से, प्लस मिल्क प्रोडक्ट से भी प्रॉब्लम होती है, तो आप इसको कम्प्लीटली स्टॉप कर दीजिए। दूसरे लेवल पे आना है कि हम ऐसा क्या फूड ऐड करें जिससे फ़ायदा होगा। आईबीएस के पेशेंट में फाइबर से काफ़ी फ़ायदा होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा फाइबर लेने से आपको रिवर्सिबल प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि फिर जब बहुत ज़्यादा यदि आप फाइबर लेंगे तो आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है और और ज़्यादा गैस बन सकती है, पेट फूल सकता है, बफरिंग ज़्यादा हो सकती है। तो आपको लगभग 30 ग्राम फाइबर लेना है, उससे ज़्यादा फाइबर लेने की आवश्यकता नहीं है। अब फाइबर के भी दो टाइप हैं, एक बाज़ार में मिलने वाला फाइबर है जैसे इसबगोला है या फिब्रिल है या फाइबर डाइट, इस तरह के ब्रांड आपको मिलेंगे। दूसरा है कि नेचुरल फाइबर से मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि नेचुरल फाइबर लें जो फूड से आपको मिलते हैं, वो ज़्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब आपके एब्जॉर्प्शन को नहीं प्रभावित करते, प्लस वो ज़्यादा अच्छे से आपके बाउल को रेगुलेट करेंगे, कॉन्स्टिपेशन से आपको बचाएंगे, प्लस उनसे बहुत ज़्यादा गैस भी आपको नहीं बन बनेगी। लेकिन बाज़ार के फाइबर्स में कई बार ये देखा जाता है कि आपको ज़्यादा गैस बनती है, ज़्यादा bloating होती है और आपको कई बार दर्द भी आ जाता है। तो आप फूड वाला जो फाइबर है वो कंसीडर करें। मल्टीग्रेन दलिया, पोहा ये आप खाएं, पपीता आप खाएं, अमरूद आप खाएं, सेब आप खाएं। यदि फिर भी आपको प्रॉब्लम रहती है तो आप इसबगोला एक से दो चम्मच गर्म पानी के साथ ले सकते हैं, ये काफ़ी हेल्प करता है। प्लस आप चोकर खाएं। चोकर से मतलब है कि आप जो चना और आपका आटा जो है वो मिक्स कर लें, आटे को आप फाइबर थोड़ा ऐड करें आटे में, वो सब ले सकते हैं। दूसरा है कि खमीर थोड़ा सा आप ऐड कर सकते हैं कि जो आपका मल्टीग्रेन ब्रेड्स हैं वो आप खा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको फ़ायदा देंगी। प्लस नारियल आप ले सकते हैं। फ्रूट्स वेजिटेबल्स बहुत हद तक आपको अच्छे फाइबर देते हैं, तो वो ऐड करें आप। दूसरे लेवल पे पार्ट आता है एक्सरसाइज का। एक्सरसाइज में थोड़ा सा आईबीएस वाले पेशेंट को सावधान रहने की आवश्यकता है। बहुत ज़्यादा हार्ड मस्कुलर एक्सरसाइज से बहुत ज़्यादा फ़ायदे नहीं होते हैं। पेट की मसल्स को बहुत ज़्यादा स्ट्रेन नहीं देना है, बहुत ज़्यादा नहीं खींचना है। आप वॉकिंग कर सकते हैं। वॉकिंग के साथ साथ आप प्राणायाम, मेडिटेशन आप करें, उससे काफ़ी फ़ायदा होता है। प्लस डायफ्राम ब्रीथिंग आप करें। डायफ्राम ब्रीथिंग से सीधा सा मतलब है कि आप खाली पेट सीधा लेट जाएं या बैठ जाएं, अपने पेट को पूरा अंदर खींचें, होल्ड करें, देन फिर नोज़ से ब्रीथ करके नेज़ल ब्रीथिंग करें, नोज़ से आप अपना सांस बाहर छोड़ें। तो एक डायफ्राम ब्रीथिंग से बहुत बड़े फ़ायदे होते हैं। प्लस विजुलाइजेशन, विजुलाइजेशन मतलब किसी भी एक ऑब्जेक्ट को लंबे समय तक देखने से काफ़ी बड़े फ़ायदे होते हैं। ये भी एक मेडिटेशन का टाइप है। दूसरा, आप 20 से 30 मिनट सॉफ्ट म्यूजिक सुनें, जिससे कि आप मेंटली थोड़े से चार्ज होते हैं, आपको थोड़ा सा पॉजिटिव फीलिंग आती है और उससे फिर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम को भी काफ़ी रेगुलेट करने में मदद मिलती है। वॉकिंग के साथ साथ आप कुछ म्यूजिक सुन सकते हैं, वॉकिंग के दौरान आप नेज़ल ब्रीथिंग करें, प्लस जितना आप तेज़ पैदल चलेंगे उतना आपको फ़ायदा होगा। क्योंकि एक्सरसाइज जो वॉकिंग है या फिर जो एरोबिक्स है या जो मेडिटेशन है, जो नेस्टल ब्रीदिंग है, इससे क्या होता है कि आपका जो सिस्टम है वो रेगुलेट हो जाता है, रेगुलेट हो जाता है, काफ़ी कनेक्टेड हो जाता है। तो आपके जो एंजाइम्स हैं उनका सिक्रीशन भी काफ़ी पॉजिटिव रहता है और आपको अच्छे से भूख लगती है। और आपने देखा होगा कि जब आप पॉजिटिव रहते हैं, अच्छी नींद लेते हैं और स्ट्रेस आप पे नहीं होता, तो आपको भूख प्यास भी अच्छी लगती है और आपका सिस्टम काफ़ी रेगुलेट भी हो जाता है। तो यदि आपको अपने बाउल को सही से रेगुलेट करना है तो स्ट्रेस को मैनेज करिए, अच्छी नींद लीजिए, रेगुलरली एक्सरसाइज करिए, मेडिटेशन करिए, म्यूजिक सुनिए और अपने खाने के अंदर right quantity of the fibre add करिए। लगभग 30 ग्राम फाइबर आपके लिए सफिशिएंट है। और जो बाउल का रेगुलेट करने का तरीका है वो दूसरे लोगों से थोड़ा सा डिफरेंट आपका रहने वाला है। उससे आपको डरना नहीं है, फियर में नहीं आना है, आपको कोई टीबी या कैंसर उससे नहीं होगा। That is a normal change जो कि आईबीएस वाले पेशेंट में होता ही है। तो आप इसको एक्सेप्ट करिए और ख़ुद से मैनेज करिए। Thank you very much and take care yourself.